नमस्कार। बच्चों के सामने माता पिता को कैसा व्यवहार करना चाहिए? आज के टाइम में हर माँ बाप चाहते हैं मेरा बच्चा संस्कारी बने, दुनिया के सारे गुण मेरे बच्चे में आए। लेकिन जस्ट इमेजिन, जस्ट थिंक, कभी आपने सोचा है कि दुनिया के सारे गुण आपके अंदर हैं? No, never. तो कैसे आपका बच्चा आपसे सीखेगा? एक बच्चे के लिए अपने माँ बाप है ना, उसका आईना होते हैं। अपन जब आईने में देखते हैं तो अपने आप को संवारते हैं और अपने आप को देखते हैं, तो बच्चा वैसे ही करता है, अपने माँ बाप को देखता है, अपने माँ बाप की हर एक्टिविटी को देखता है, अपने माँ बाप के हर अच्छे गुण और अवगुण को देखता है, और जैसा वो देखता है वैसा वो अपनाता है। तो कैसे आप अपने बच्चों से आशा करोगे कि मेरा बच्चा एक अच्छा संस्कारी बने? इसलिए सबसे पहले आपको अपने आप को सुधारना होगा, अपने आप को कुछ अच्छी आदतें बच्चों के सामने पेश करनी होगी, तभी आपका बच्चा आपसे कुछ अच्छे एटिकेट्स गेन कर पाएगा। अदरवाइज आप सिर्फ सोचते रहोगे और बच्चा आपसे बुरी आदतें, आप जितने भी बुरी आदतें करते हो वो आपसे सीखता रहेगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे। बाल मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि आप अपने बच्चे को जैसा बनाना चाहते हो ना, पहले आप खुद बनो। आप बनते हो, आप नहीं। आप सिर्फ बच्चे को प्रेशर करते हो, तेरे को ये करना है, तेरे को झूठ नहीं बोलना है, तेरे को धैर्य रखना है, तेरे को गुस्सा नहीं करना है, तेरे को सबका सम्मान करना है, तेरे को कभी अपमान जैसी भाषा का शब्द प्रयोग नहीं करना है। लेकिन आप कभी ये सब चीजें खुद ने किए? खुद के अंदर ये सब एटिकेट्स हैं, अच्छे अच्छे गुण हैं? अगर आपके अंदर नहीं तो आपका बच्चा कैसे लर्न करेगा आपसे? हर माँ बाप अपने बच्चे को संस्कारी बनाना चाहता है। इसलिए ऐसी कुछ बातें हैं जो बातें आप अपने बच्चों के सामने ना करें। अगर आप करेंगे तो आपके बच्चे भी वैसे ही होंगे। नंबर वन, अपमानजनक भाषा का प्रयोग कभी बच्चों के सामने करें। कभी कभी पति पत्नी लड़ाई में ऐसे करते हैं, एक दूसरे को गाली गलौज का भी प्रयोग कर लेते हैं अपने बच्चों के सामने, लेकिन आपको पता नहीं है what is this, आप क्या कर रहे हो। आपकी लड़ाई हो रही है और आपके बच्चे आपको देख रहे हैं और आप हर कुछ बोल रहे हैं, कुछ गाली गलौज बोल रहे हैं अपने पति को या पत्नी अपने पति को बोल रही है। अरे आप दोनों तो बड़े हो, समझदार, फिर भी समझते हो, लेकिन बच्चा नहीं समझेगा। बच्चा वो आपकी जो गाली है ना वो एडॉप्ट करेगा, और वही गाली जब वो दूसरे बच्चों को भी बोलेगा तो वो किससे सीखा? आपसे सीखा। इसलिए अपने बच्चों के सामने कभी भी अपमानजनक भाषा का प्रयोग ना करें, हमेशा एक अच्छी लैंग्वेज के बारे में बात करें।
और वही बच्चा आपसे सीखेगा। सेकंड, एक दूसरे की कमियां ना निकाले। बच्चों के सामने पति पत्नी कभी एक दूसरे की कमियां ना निकाले। एक दूसरे को मत ये ना कहे तूने ये कर दिया, तूने वो कर दिया। अगर आप ऐसा करोगे ना तो आपका बच्चा भी एक दिन आपके अंदर कमियां निकालेगा। वो कहेगा कि पापा आप तो ये नहीं करते हो, मम्मा आप तो ये नहीं करते हो। वो किससे सीखा? आपसे सीखा, आपकी बुरी आदतों से सीखा। इसलिए अपने बच्चे के सामने कभी भी एक दूसरे की कमियां ना गिनाए। ये सब करना है तो आप अकेले में कर सकते हो ना यार, बच्चों के सामने क्यों? वाई? थर्ड, एक दूसरे का अपमान। कभी भी बच्चों के सामने एक दूसरे का अपमान ना करें। कभी कभी झुंड में आप यार दोस्त बैठे हो, पत्नी भी बैठे हैं और दूसरे भी बैठे हैं, और सब आप अगर उन सामने अपने पत्नी या पति का अगर अपमान करोगे, आपके बच्चे आपको देखेंगे तो एक दिन ऐसा भी आएगा कि आपका बच्चा आपके सामने आपका अपमान करेगा और आप कुछ नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपने तो सिखाया है। जब आपका बच्चा आपसे सीखेगा ही नहीं कि अपमान कैसे करते हैं तो वो क्यों करेगा आपका अपमान? वो आपका हमेशा सम्मान करेगा। इसीलिए पति पत्नी एक दूसरे का अपमान कभी न करे बच्चों के सामने, वरना एक दिन ऐसा आएगा कि समय पे आप अपने आप को अपने बच्चों के द्वारा जलील होना पड़ेगा। फोर्थ, कसम का सहारा न ले। आजकल पेरेंट्स देखें ना, हर छोटी छोटी बात में कसम का सहारा लेते हैं। खा मेरी कसम, खा पापा की कसम। What is this? आप क्या कर रहे हो यार? वो एक छोटा सा बच्चा है, उसे क्या पता है कसम क्या होती है। उसको सच बुलवाने के लिए आप कसम का सहारा लेते हो। और एक दिन ऐसा आएगा ना जब वो कसम को भी झूठी साबित कर देगा, क्योंकि उसको पता है वो अगर वो कोई बड़ा भारी काम कर लेगा, नुकसान कर लेगा, ऐसा कुछ भी बड़ा झूठ बोल लेगा ना, और जब आपसे वो देख लेगा क्या है मम्मी पापा तो एक कसम से मान जाएंगे। इसलिए ऐसी गलती कभी ना करें। हर छोटी छोटी बात बच्चों को कसम ना दिलाएं। हर छोटी छोटी बात बच्चों को कसम दिलाएंगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि वो कसम को ही रिपीट कर लेगा और ऐसे ऐसे बड़े बड़े कार्य करते रहेगा, आपको पता ही नहीं पड़ेगा, और गलत कार्य कर पे घर पे आएगा और कसम खा लेगा और आप सच मान लोगे। क्यों? क्योंकि ये आदत तो आपने ही डाली है ना, आप ही तो उसके लिए जिम्मेदार हो ना। नंबर फाइव, बच्चों को हर बात पर लालच देना। आज के पेरेंट्स ये भी बहुत सारे करते हैं, हर बात है, तू ये करेगा तो मैं तेरे लिए गिफ्ट लाऊंगा, तू अच्छी पढ़ाई करेगा तो मैं तेरे को डेयरी मिल्क दूंगा, तू अच्छा कार्य करेगा तो मैं तेरे... अरे यार क्या कर रहे हो? हर चीज करने के लिए लालच ही दोगे क्या? कभी उसको सेल्फ भी तो करने दो।
आप हर छोटी छोटी बात पे अगर ऐसा करोगे ना, जब वो बड़ा हो जाएगा ना तो वो आपसे बोलेगा, पापा मैं आपका ये काम कर रहा हूं, आप मुझे क्या दोगे? उस वक्त आपको कैसा फील होगा? उस वक्त आप अपमान से अपने आप को देखोगे कि यार मेरा बेटा कैसे मुझसे बात कर रहा है, लेकिन सिखाया किसने? आपने। तो फिर आपको ऐसी ही आशा करनी होगी अपने बेटे से, अपने बच्चों से। वो बड़ा होगा, हर छोटी छोटी बात से आपसे डिमांड करेगा। इसलिए ध्यान रखें, जीवन में हर माता पिता को अपने बच्चों के सामने ऐसी बातें कभी ना करें। जीवन में अगर ऐसी बातें आप करोगे ना तो आपका बच्चा आपसे सीख के और एक दिन याद रखें आपके ऊपर ही अप्लाई करेगा। Note this my point. इसी के साथ आज यहीं मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।